क्या आपको ये पता है computer में Motherboard भी होता है? शायद पता होगा, लेकिन क्या आपको ये भी पता है कि इसका नाम Motherboard क्यों है? अच्छा, ये Motherboard है तो फिर computer में father board कौन सा है? ऐसे सारे सवाल अगर आपके मन में हैं तो आज के वीडियो में इसका खुलासा होने वाला है। जी हाँ, मैं लेके आया हूँ complete technology चैनल पे कंप्लीट Motherboard की इंफॉर्मेशन। क्या आप जानना चाहोगे? जानना चाहोगे तो वीडियो पूरा देखिए, पहले से पता है तो स्किप कीजिए। सीधी सी बात हमेशा मैं बोलता हूं दोस्तों। चलिए, मैं Satish complete technology चैनल में आप सबका स्वागत करता हूं। Let's begin. लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बताऊं दोस्तों कि आप अगर नए मेहमान हो हमारे चैनल पे तो चाय पी के जाइएगा। नहीं, चाय नहीं पीना है दोस्तों, I am just kidding. आपको सब्सक्राइब करना है और सब्सक्राइब के बाजू में जो नीचे बटन दिखाई दे रहा है बेल आइकॉन का, उस पर भी क्लिक कीजिएगा ताकि मैं जब भी नया वीडियो डालूंगा तो मेरे वीडियो की नोटिफिकेशन आपको टाइम पे मिलेगी। इससे होगा क्या, आप computer में स्मार्ट बनोगे। जी हाँ, चलिए बढ़ते हैं आज के टॉपिक की ओर। तो सबसे पहले तो Motherboard में मैं आपको ये बताऊं कि Motherboard को सिस्टम बोर्ड या सर्किट बोर्ड भी कहा जाता है, लेकिन इसे Motherboard ही क्यों बोलते हैं ये भी मैं पहले आपको बताना चाहूंगा। Motherboard इसीलिए बोलते हैं क्योंकि जैसे कि आप एग्जांपल ले लो, आपके घर में मदर कोऑर्डिनेट करती सभी रिलेशन। ज्यादातर इंडियन फैमिलीज में ऐसा होता है कि अगर बेटे को पिकनिक जाना है तो माँ से बोल देता है, मम्मी पापा से कौन आप पैसे देने के लिए। तो फिर ये जो रिलेशन मेंटेन होता है, या मम्मी उतना ही काम नहीं करती, मम्मी अपने सारे रिलेशन को कोऑर्डिनेट करती है। सो, वैसे ये घर के सारे मेंबर्स को कोऑर्डिनेट करने वाली मम्मी होती, मदर होती, वैसे ही computer में यहाँ पे सारे डिवाइसेस को कोऑर्डिनेट करने के लिए होता है बोर्ड, उसे हम Motherboard कहते हैं। वैसे ये सर्किट इसके अंदर बहुत सारे हैं, इसे सर्किट बोर्ड भी कहते हैं, सिस्टम बोर्ड भी कहते हैं, क्योंकि ये सिस्टम की सारी यूनिट्स यहाँ पे अलोकेट करता है। लेकिन ये Motherboard ये नाम फेमस है और Motherboard ये नाम क्यों आ गया ये तो आपको अभी समझ में आया होगा दोस्तों। अब मैं आपको बताऊं कि यहाँ पे Motherboard के ऊपर जो पार्ट्स रहते हैं अलग-अलग, वो कौन-कौन से रहते हैं, उसका क्या यूज़ है, कहाँ पे सीपीयू लगता है, कहाँ पे रैम लगती है और कैसे आप रैम को डी अटैच अटैच कर सकते हैं, सारी चीज़ें यहाँ पे मैं बता रहा हूँ आपको। तो सबसे पहले मैं आपको Motherboard में ये दिखाऊँ कि यहाँ पे एक कुछ आपको स्क्वायर जैसा दिख रहा है, ये है सीपीयू सॉकेट, जहाँ पे हमारा सीपीयू इंस्टॉल होगा। बहुत सारे केसेस में मैं आपको यहाँ पे दूसरा Motherboard दिखाता हूँ जहाँ पे सीपीयू ऑलरेडी इंस्टॉल है और इस वो Motherboard के ऊपर सीपीयू सॉकेट में लगता है और सीपीयू सॉकेट का लोकेशन कहाँ पे ये मैंने आपको बता दिया। तो आपका जो कंट्रोलर है computer का, जो ब्रेन है, वो भी Motherboard पे अटैच है। Motherboard उसे भी अलग-अलग डिवाइसेस के साथ कोऑर्डिनेट करता है। ऑफकोर्स ब्रेन अगर डिवाइसेस के साथ कोऑर्डिनेट नहीं हो पाया Motherboard के जरिए तो फिर ब्रेन इंस्ट्रक्शन सेंड ही नहीं कर पाएगा, राइट। सो सीपीयू की लोकेशन आपको समझ में आई। अब मैं आपको बताऊं कि सीपीयू के बाजू में ये बड़ा सा, जैसे कभी ये गोल्डन कलर का रहता है, कभी ये सिल्वर कलर का रहता है, अलग-अलग कलर के रहते हैं। यहाँ पे ये जो बड़ा सा मेटल दिख रहा है, ये मेटल हीट सिंक मटेरियल है ये, और इसके नीचे है एक ब्रिज, उसे नॉर्थ ब्रिज बोलते हैं। सीपीयू के बाजू में जो होता है वो नॉर्थ ब्रिज होता है, और उसी के आगे आएंगे तो साउथ ब्रिज। ये थोड़े से टेक्निकल टर्म है, साउथ ब्रिज और नॉर्थ ब्रिज, लेकिन नाम तो आपको पहचान के लग रहे हैं ना, वर्ड टू वर्ड। ये ब्रिज भी सीपीयू की तरह ही है, लेकिन एक छोटा सा प्रोसेसर मानो इसे, नीचे एक प्रोसेसिंग की तरह चिप रहता है, उसको कूलिंग करने के लिए ऊपर ये लगाया गया है। लेकिन ये Motherboard के ऊपर इनबिल्ट रहता है, एक्सटर्नली नहीं लगाया जाता है। सीपीयू एक्सटर्नली लगाया जाता है, माइक्रो प्रोसेसर याद रखना है। और ये नॉर्थ ब्रिज और साउथ ब्रिज। यहाँ पे मैं आपको बताऊँ कि ये मेमोरी स्लॉट के बारे में डिटेल में, यहाँ पे रैम लगती है, रैंडम एक्सेस मेमोरी, जो कि computer में टेम्परेरी मेमोरी रहती है। computer का स्पीड बढ़ाने का काम वो करती है। computer में जो भी डेटा इंस्ट्रक्शन प्रोसेस करना है वो रैम के थ्रू फास्ट प्रोसेस होता है। सिंपल है। रैम में अलग अलग टाइप आते हैं। पुराने रैम अगर देखेंगे तो एस डी रैम से चालू हुआ था, D D R, D D R two, D D R three, D D R four. अब डी डी आर फोर में लेटेस्ट रैम हम यूज़ करते हैं, उसमें भी साइज़ डिपेंड करता है, फोर जी बी का है, एट जी बी का है या सिक्सटीन जी बी का है। तो फिलहाल मैं आपको बताऊँ कि यहाँ पे अगर आप रैम इंस्टॉल करोगे, वो वो रैम Motherboard के साथ कोऑर्डिनेट होगी इस मेमोरी स्लॉट की वजह से। मेमोरी स्लॉट समझ में आपको, यहाँ पे रैम लगती है। रैम कैसे लगाते हैं, कैसे निकालते हैं, ये अगर आपको जानना है तो मैं hardware की सीरीज जरूर बनाऊंगा आपके लिए। कमेंट सेक्शन में लिख देना कि आप इंटरेस्टेड हो ऐसी चीज़ें सीखने के लिए। आपकी कमेंट हमारे लिए अनमोल है। चलिए आगे बढ़ते हैं। मेमोरी के बारे में मैंने बताया, यहाँ पे ग्राफिक कार्ड लगता है जब आप कोई गेमिंग प्रोसेसर बनाना चाहते हो या फिर आप कोई high graphic end software use कर रहे हैं, जैसे कि ऑटो कैड है जिसमें थ्री डी यूज़ कर रहे हो, थ्री डी एस मैक्स है, रेविट है, ऐसे बहुत सारे अलग अलग थ्री डी सॉफ्टवेयर है, थ्री डी गेम्स के सॉफ्टवेयर भी होते हैं। So that time you need to install graphic cards in your computer, और वो इंस्टॉल करना है तो इस Motherboard के ऊपर पहले से स्लॉट दिया रहता है जहाँ पे आपको ग्राफिक कार्ड लगाना रहता है। ग्राफिक कार्ड कैसे रहता है ये सामने इमेज आपको दिखाई दे रही है दोस्तों। फिलहाल मैं आपको बताऊं कि ग्राफिक कार्ड के बाजू में एक व्हाइट स्लॉट है, इसे बोला जाता है पीसीआई, इसे एजीपी स्लॉट बोलते हैं ग्राफिक कार्ड तो, तो इसे बोलते हैं PCI, peripheral component interconnect. Peripheral component interconnect यानी कि यहाँ पे हम कोई भी डिवाइसेस इंटरकनेक्ट कर सकते हैं पेरिफेरली। लेकिन कैसे? आप अगर Motherboard का बैक पैनल देखेंगे, ये बैक पैनल है Motherboard का, बैक पैनल में बहुत सारे अलग अलग कनेक्शंस है। यू कैन सी द कि बैक पैनल के अंदर यहाँ पे यूएसबी है, देन आपका लैन कार्ड भी आगे इंफॉर्मेशन दे दूंगा आपको इसकी। लेकिन मैं आपको बताऊं कि बैक पैनल में से कोई भी पार्ट अगर नहीं वर्क कर रहा है तो आप उसके लिए कार्ड खरीद के यहाँ पे इंस्टॉल कर सकते हैं। जी हाँ, साउंड कार्ड मिलता है, नेटवर्क इंटरफेस कार्ड मिलता है, एनआईसी कार्ड या फिर यूएसबी कार्ड भी मिलता है, वीजीए का भी अलग सा कार्ड मिलता है डिस्प्ले के लिए। तो वो यहाँ पे इंस्टॉल करके आप एक्सटर्नली उसे कनेक्ट कर सकते हैं। Peripheral component interconnect, PCI slot. Okay, इतना ही मैं इसके बारे में बताना चाहूँगा। जो स्लॉट दिखाई दे रहे हैं, एक, दो और यहाँ पे आपको दो और दिखाई दे रहे हैं। तो कभी कभी Motherboard पे चार रहते हैं, कभी Motherboard पे दो रहते हैं। तो इसे साटा स्लॉट बोलते हैं। साटा स्लॉट में हम साटा हार्ड डिस्क कनेक्ट करेंगे या कनेक्ट किया जा सकता है साटा केबल के ज़रिए। यहाँ पे कोई भी स्लॉट में आप उसे लगा सकते हैं, एक हार्ड डिस्क या डीवीडी राइटर भी आप यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हैं। आपका साटा डीवीडी राइटर कनेक्टेड होगा जिससे साटा केबल रहेगी। अगर वो पुराना Motherboard है तो उसमें साटा नहीं रहता है, आईडी ही रहता है। आपका Motherboard पुराना है तो यहाँ पे एक आईडी का एग्जाम्पल दिया है, integrated drive electronic. Integrated drive electronics में फोर्टी पिन्स कनेक्शन था, यहाँ पे साटा उसे रिप्लेस करके सेवन पिन्स में डेटा टेक केबल बना चुका है। यहाँ पे बड़ी, बहुत बड़ी केबल आती थी पुरानी, जैसे वो बड़ा पट्टा रहता था ना, वैसे आती थी, कुत्ते का गला का पट्टा रहता था ना बड़ा, <laughs> वैसे यहाँ पे वो केबल आती थी दोस्तों। तो आईडी तो अभी बंद हो गया फिलहाल, तो आईडी स्लॉट आपको नए Motherboard में देखने नहीं मिलेंगे। तो आगे मैं आपको बताऊँ, यहाँ पे आपको कुछ पिन्स दिखाई दे रहे हैं, नीडल्स दिखाई दे रहे हैं, इसे हम हेडर्स भी बोल सकते हैं। तो ये जो पिन्स है इसमें फ्रंट पैनल रहता है। फ्रंट पैनल जो होता है आगे आपके स्टार्ट बटन, रिस्टार्ट बटन या फिर हार्ड डिस्क एलईडी या पावर एलईडी, ये चारों का मिलके होता है फ्रंट पैनल। फ्रंट पैनल को कैसे कनेक्ट किया जाता है इसकी इंफॉर्मेशन आपको दी जाएगी, लेकिन इसे फ्रंट पैनल बोलते हैं जो कि आगे की केबल से यहाँ पे कनेक्ट होती है सीपीयू का फ्रंट पैनल। और सीपीयू के फ्रंट पैनल में जो यूएसबी लगते हैं वो यहाँ पे कनेक्ट होते हैं, जो कि आपको यहाँ पे दिखाई दे रहे हैं फ्रंट यूएसबी के लिए कनेक्शन से। यहाँ पे यूएसबी और ऑडियो ऐसे दो अलग अलग प्रकार के रहते हैं। अब इसमें ऑडियो कैसे पहचानेंगे और यूएसबी कैसे? जहाँ पे आपको टेंथ नंबर की पिन एम्प्टी दिखती है वो यूएसबी रहती है, और जहाँ पे आपको जिस इसमें नीडल्स में या जिस हेडर्स में नाइन्थ नंबर की पिन एम्प्टी रहती है वो हेडर्स या उसे उन पिन्स को ग्रुप को ऑडियो, फ्रंट ऑडियो बोला जाता है। और फ्रंट यूएसबी क्या है मैंने आपको बता दिया। अब आपको यहाँ पे Motherboard के ऊपर आना है, बैक पैनल तो हम बाद में देखेंगे। यहाँ पे Motherboard के ऊपर जितने भी डिवाइसेस कनेक्ट होने वाले हैं उन सबको पावर देने का काम मतलब यहाँ पे एसएमपीएस के जरिए होता है। computer में father board नहीं रहता है, लेकिन पावर सप्लाई रहता है, जो पावर देता है उसी को हम father board बोल सकते हैं। ये मेरा कंसेप्ट है, ऐसा डिफाइन नहीं किया है किसी ने, नहीं तो आप बोलोगे यार एस एम पी एस है पावर सप्लाई मतलब father board, ऐसा नहीं है। computer को पूरा पावर देने वाला यानी father board हो सकता है। सो आप देख लेना, वो आपको father board बोला है, बोलिए पावर सप्लाई, बोलिए पावर सप्लाई का यहाँ पे A T X power connector लगता है, A T X twenty four pin power connector यहाँ पे रखता है। और यहाँ पे और एक पिन आपको दिखाई दे रही है जिसका लोकेशन अलग अलग जगह पे रहता है। ये यहाँ पे सीपीयू के बाजू में ये कभी कभी होता है। ये है 12 वोल्ट पावर कनेक्टर यहाँ पे लगता है। 12 वोल्ट पावर कनेक्टर यानी येलो और ब्लैक पिन इसमें लगती है। ब्लैक तो अर्थिंग रहती है, येलो 12 वोल्ट पावर कनेक्टर रहता है। तो ये मैंने आपको बताया पावर सप्लाई Motherboard पे कहाँ पे एस एम पी एस से कैसे आता है, कहाँ पे लगा जाता है। अच्छा, यहाँ पे आपको एक बैटरी दिखाई दे रही है, सी मॉस बैटरी, जैसे घड़ी का सेल रहता है वैसे ये है। और ये C MOS complementary metal oxide semiconductor इसे बोलते हैं। सी मॉस बैटरी का काम होता है कि आपके computer में जो Motherboard है उसमें टाइम जनरेट करेगा। तीन साल तक इसकी वो लाइफ रहती है, उसके बाद आपको रिप्लेस करनी पड़ती है। ये ऑटोमेटिक रिचार्ज होती है वहाँ पे अंदर ही। CMOS complementary metal oxide semiconductor ये जो होता है आपका, जब आप computer स्टार्ट करते हो तो करंट टाइमिंग या करंट डेट बताने के लिए हमेशा आप computer अभी शट डाउन करोगे, जब भी चालू करोगे तो करंट डेट और टाइमिंग आ जाएगी, क्योंकि वो डेट एंड टाइम सेव करता है। सीमॉस बैटरी के साथ साथ Motherboard के ऊपर रहता है बायोस, जो कि अलग अलग कंपनी के रहते हैं, ई एम आई बायोस रहता है या अलग अलग कंपनी के होते हैं। बायोस का काम क्या होता है, एक ऐसी चिप रहती है जिसके अंदर Motherboard के पूरे ड्राइवर स्टोर रहते हैं। जी हाँ, Motherboard को चलाने के लिए ड्राइवर तो चाहिए। Motherboard को कीबोर्ड डायरेक्ट कनेक्ट कर सकते हैं, माउस डायरेक्ट कनेक्ट कर सकते हैं, तो कीबोर्ड माउस डायरेक्ट चालू होता है, उसके लिए कोई ड्राइवर हम इंस्टॉल नहीं करते। तो वो Motherboard में रोम में रहते हैं, बायोस में रहते हैं। बायोस को रोम भी बोला जाता है, रीड ओनली मेमोरी, जिसका मेमोरी कभी इरेज नहीं किया जाता। रैम में रैंडमली एक्सेस मेमोरी होता है जो इरेज होता रहता है, क्योंकि वहाँ पे मेमोरी टेम्पररी स्टोर रहती है रैम के अंदर, लेकिन रोम के अंदर परमानेंट स्टोर होती है। याद रखना, ये बायोस है, इसके बारे में आपको पता चला होगा बायोस के बारे में, बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम, याद रखना फुल फॉर्म उसका, क्योंकि उसमें बेसिक इनपुट आउटपुट सिस्टम के सारे ड्राइवर्स रहते हैं, वो आपको डायरेक्टली computer चालू करने के बाद कीबोर्ड माउस कनेक्ट होने से पता चल जाते हैं। तो यहाँ पे बाकी के जो अलग अलग इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है, इसमें कैपेसिटर्स वगैरह आते हैं, ये इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस है and it coordinates all the device, उसके लिए ज़रूरी रहता है, उसको आपको हाथ नहीं लगाना है। उसके बाद सीपीयू फैन कहाँ पे कनेक्ट किया जाता है, उसके लिए यहाँ पे सीपीयू फैन कनेक्ट करने के लिए हेडर्स रहते हैं। ये जो मैं आपको दिखा रहा हूँ ये सीपीयू फैन के कनेक्शन के हेडर्स है। ओके, अब मुझे आपको बैक पैनल की तरफ लेके जाना है और ये तो मैंने Motherboard के पूरे पार्ट्स के बारे में बता दिया। बैक पैनल के बारे में अभी मुझे बताना है तो मैं यहाँ पे लेके आता हूँ back panel. Now you can see back panel. यहाँ पे सबसे ऊपर पहले आपको दिखाई दे रहा है लेफ्ट साइड में कीबोर्ड कनेक्शन पी एस टू का है, राइट साइड में माउस कनेक्शन पी एस टू के कीबोर्ड और माउस लगते हैं। पी एस टू पिन स्क्रीन पे आपको दिखाई दे रही है। इसे थोड़ा सा लगाने के लिए ध्यान से लगाना है, नहीं तो इसकी पिन टेढ़ी हो गई तो फिर आपको सीधी करनी पड़ेगी, कभी कभी ये टूट भी जाती है, सो फिर डिफिकल्टी तैयार होती है, तो इसीलिए इसे ध्यान से लगाना पड़ता है। लेकिन पी एस टू अभी बहुत कम हो गया क्योंकि अभी यू एस बी फास्ट आ चुका है, तो यू एस बी कीबोर्ड और माउस मिलते हैं और यहाँ पे यू एस बी कनेक्शन आपको दिखाई दे रहा है जिसमें आप keyboard, mouse, pen drive, U S B के सारे डिवाइसेस लगा सकते हैं, यहाँ तक स्कैनर, प्रिंटर सारे यू एस बी से कनेक्टेड है आजकल, तो आप वहाँ पे लगा सकते हैं। तो यहाँ पे आगे मैं बताऊँ कि ये जो है इसे कॉम वन बोलते हैं, ये नए Motherboard में आपको नहीं देखने मिलेगा। कॉम वन यानी इस पोर्ट को सीरियल पोर्ट बोला जाता है और राइट साइड में पैरेलल पोर्ट, ये बड़े-बड़े प्रिंटर या प्लॉटर कनेक्ट करने के लिए पुराने ज़माने में यूज़ किया जाता था, लेकिन अभी ये प्लॉटर या जो पैरेलल पोर्ट है प्लॉटर कनेक्ट करने के लिए या सीरियल पोर्ट है, ये अभी नए वाले Motherboard में आपको देखने नहीं मिलेगा क्योंकि यूएसबी कनेक्शंस उसकी जगह रिप्लेस हो चुका है। यूएसबी काफ़ी स्पीड से आपका डेटा ट्रांसफर करता है डिवाइसेस के पास। उसके नीचे ये, ये जो दिखाई दे रहा है आपको फिफ्टीन पिन का ये वीजी है, जहाँ पे आपका मॉनिटर का वायर लगने वाला है, वीजीए वीडियो ग्राफिक एडेप्टर। तो जब भी आपको मॉनिटर कनेक्ट करना है तो आपकी मॉनिटर की पिन यहाँ पे लगने वाली है दोस्तों। तो वीजीए के बारे में मैंने बताया, यूएसबी तो आपको पता है, यहाँ पे आपको लगाना है आपके पीसी के अंदर इंटरनेट कनेक्ट करना है तो उसका लैन कनेक्शंस का ये है, मतलब ये इंटरनल एनआईसी कार्ड है। Motherboard के ऊपर नेटवर्क इंटरफेस कार्ड इसे बोलते हैं, इसमें हम अपना इंटरनेट का वायर लगा सकते हैं। And finally here you can find out the speaker and all. तो यहाँ पे आपका साउंड सिस्टम लगता है, मिडल में आपका हेडफोन वगैरह लगता है और यहाँ पे आपका माइक वगैरह लगता है, ये एम्पलीफायर वगैरह के लिए। सो ये है कंप्लीट Motherboard की इंफॉर्मेशन दोस्तों। मैंने कोशिश की है Motherboard के हर एक पार्ट्स की जानकारी देने की। सो, कैसे लगी दोस्तों आपको ये Motherboard की इंफॉर्मेशन? उम्मीद है आपको पसंद आई होगी, और पसंद आई तो आपको करना ये है कि लाइक बटन पे क्लिक करना है। कम से कम अपने एक दोस्त के साथ ज़रूर शेयर कीजिए, क्योंकि वो किसी और के साथ शेयर करेगा तो ऐसे ही वीडियो शेयर होते जाएगा। और कमेंट लिखना ना भूलिए कैसे था आज का ये वीडियो। उम्मीद है आपको पसंद आया होगा और आपने लाइक और कमेंट ऑलरेडी किया होगा। चलिए मिलते हैं अगले कुछ और complete technology भरे वीडियो में। तब तक चैनल पे और भी Technology tips एंड ट्रिक्स के वीडियोज़ है, देखिएगा ज़रूर। मैं सतीश लेता हूँ आपसे अलविदा। सीखते रहो, सिखाते रहो। Bye bye.